Hello everyone, welcome to StudyIQ State PCS। आप सभी का स्वागत है studyiq YouTube platform पर। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम यहाँ पर UPPCS Prelims को टारगेट करके एक csat series चला रहे हैं, जिसमें अभी हम सबसे पहले मैथ्स को कवर कर रहे हैं। और मैथ्स में काफ़ी सारे वीडियोस मैं ऑलरेडी डाल चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा है तो I would suggest कि आप उन्हें भी देख लीजिए, क्योंकि वो सारे वीडियोस आपके PYQ based, uh, frequently asked topic पर हैं, ठीक है। और वहाँ पर हम मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कर रहे हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले हम मैथ्स कवर कर रहे हैं, जिसमें आज का हमारा जो नया टॉपिक है वो है सिंपल इंटरेस्ट, यानी कि साधारण ब्याज, ठीक है। अब सिंपल इंटरेस्ट से पहले भी हम पढ़ चुके हैं और आज वापस से हम यूपी स्टेट को टारगेट करके कर रहे हैं। बट इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि जो यूपी से बिलोंग नहीं करता या फिर जो UPPCS नहीं दे रहा है तो वो इस वीडियो को नहीं देख सकता, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अगर आप अदर स्टेट पीसीएस को भी बिलोंग कर रहे हैं तो भी आप अपने csat एग्जामिनेशन के लिए इस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि सिलेबस आपका सेम है, लेवल्स जो हैं, क्वेश्चन जो है, न्यूमेरिक डेटा है, थोड़ा बहुत चेंज होगा, बाकी चीज़ें सेम रहेंगी, ठीक है। डिपेंड करता है स्टेट वाइज लेवल कैसा आता है, बाकी कॉन्सेप्ट चीज़ें तो कांस्टेंट हैं, ठीक है। चलो बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं अपने आज के टॉपिक को, that is simple interest. But start करने से पहले आप सभी के लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि दिस इंडिपेंडेंस डे आप सभी के लिए studyiq एक ऑफर लेकर आया है, that is 47% ऑफ। क्या ह-, क्या है ये ऑफर? तो जितने भी कोर्सेज हैं पीएससीज के स्टेट वाइज, जितने भी स्टेट आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, चाहे यूपी हो, हरियाणा हो, बिहार हो, मध्य प्रदेश हो, उड़ीसा, जम्मू कश्मीर, पंजाब, West Bengal या असम, जितने स्टेट यहाँ पे लिखे हुए हैं, इनमें से किसी भी स्टेट पीसीएस को अगर आप बिलोंग करते हैं तो आप इस स्टेट पीसीएस की अगर तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे साथ इस फाउंडेशन सक्षम बैच नंबर 13 में जुड़ सकते हैं, क्योंकि ये जो बैच है ये स्टार्ट हो रहा है 16 अगस्त यानी कि सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त को, ठीक है। कोड के बारे में आयुषी लाइव अगर आप कोड यूज़ करेंगे तो आपको हमारे बैचेस में डिस्काउंट मिलेगा। कितना डिस्काउंट? तो वो मिलेगा आपको फ्लैट ट्वेंटी, अ, 47% डिस्काउंट, ठीक है। चलो अब अगर आप में से जो भी स्टूडेंट मुझसे सोशली कनेक्ट होना चाहते हैं तो वो इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। तो ये है मेरे इंस्टाग्राम आईडी और ये है टेलीग्राम चैनल। यहाँ पर हम वीडियो की लिंक, पीडीएफ वगैरह सारा कुछ डेटा अपलोड करते हैं, ठीक है। चलो अब बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, देखिएगा क्या क्वेश्चन है। अगर आप लोगों को आता है तो आप लोग खुद भी वीडियो पॉज करके इसको अटेम्प्ट करने का ट्राई करें, ओके।
Now question is, a sum of money was invested for three years at the rate of R percent per annum. रुको, सॉल्व करने से पहले मैं एक चीज़ आपको यहाँ पे क्लियर कर देती हूँ, that is कि प्रीवियसली अगर हम देखें यूपी स्टेट में तो डायरेक्टली सिंपल इंटरेस्ट का आ, सिर्फ सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन ऐसा डायरेक्ट देखने नहीं मिला है, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट मिला के क्वेश्चन आया हुआ है। बट यहाँ पर मैंने सिंपल इंटरेस्ट वीडियो रखा है, टॉपिक रखा है, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट अगर आपसे बनेगा तो ही आप कंपाउंड इंटरेस्ट के क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, या फिर कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट को मर्ज करके जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आप तभी सॉल्व कर पाएंगे जब आपको एक्चुअल एसआई के क्वेश्चन सॉल्व करते बनेंगे। ठीक है, तो इसीलिए प्रायोरिटी में पहले आपको एसआई आना चाहिए, then CI पर हम जाएंगे, और जब हम सीआई के क्वेश्चन कल करेंगे तो उस पर हम एसआई सीआई मिक्स्ड करके भी आपको क्वेश्चन बताएंगे कि जैसे प्रीवियसली पूछे भी गए हैं और आगे भी आने की एक्सपेक्टेशन है। ठीक है, चलिए, तो आज के जो वीडियो रहेगा उसमें सिर्फ और सिर्फ एसआई बेस्ड होगा वो, ठीक है, क्योंकि अगर ये नहीं, रास्ता यहीं से होता है, अगर आपको एसआई नहीं पढ़ोगे डायरेक्ट सीआई पढ़ोगे तो नहीं समझ में आएगा आपको। अगर जो भी बिगिनर होंगे या फिर जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट होगा या फिर जिनकी मैथ्स वीक होगी तो वो उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे। तो this is the right approach कि पहले आप एसआई पढ़ो, फिर सीआई पढ़ो, फिर एसआई सीआई पढ़ो, ठीक है, दोनों। <clears throat> चलिए, sum of money was invested for three years at the rate of R percent per annum simple interest. मतलब ये कि एक कोई धनराशि है जो कि आर परसेंट साधारण ब्याज की दर पर तीन साल के लिए निवेशित किया गया था या फिर इन्वेस्ट की गई थी। Okay, and if the interest rate had been R plus two percent then he would have received eighty four rupees more. एक सेकेंड, हाँ, इंटरेस्ट। तो find the amount of amount which is invested. तो आपको ये बताना है कि कितना अमाउंट जो है वो इन्वेस्ट किया गया। ठीक, कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? जस्ट अ सेकेंड। अब देखो, अ सम ऑफ मनी है एंड we don't know कि वो सम ऑफ मनी क्या है, हमें क्या पता क्या है। एग्जाम में ऐसे ही होगा, चीज़ें आधी पता होंगी आधी नहीं पता होंगी और पता आपको लगानी पड़ेगी। यही काम करना है अगर आपको पास होना है तो। कैसे करोगे आप? ये देखोगे कि सम ऑफ मनी हमें नहीं पता, तो हमने मान लिया कि let the money be P, वो सम ऑफ मनी क्या है, पी है, ठीक है। और रेट कितनी है भाई, तो पहले रेट थी आर परसेंट, ठीक है। फिर बाद में क्या हुआ, और ये टाइमिंग थी इसकी थ्री इयर्स। अब ये मैं समझाने के लिए लिख रही हूँ, ये आपको नहीं लिखना है, ठीक है, आपको डायरेक्ट सॉल्व करना है। नाउ तो क्वेश्चन is, आठ परसेंट साधारण ब्याज की दर पर तीन साल के लिए निवेशित किया गया था, तो बस आप इसको निवेशित कर दो, इन्वेस्ट कर दो, तो इन सभी के बेसिस पे आप आई निकाल लो। ओके, तो जब आप ये देखोगे कि I equals to क्या होता है, P R T by hundred. अब ये फॉर्मूला भी अगर आपको याद है तो ठीक, अदरवाइज बार बार लिखना नहीं है, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस लिखते कर, लिख लिख के करोगे तो आपको वो चीज़ और सॉलिड याद होती जाएगी। तो चॉइस is yours, तरीका आपका है, मेरा काम समझाने का है। तो आपको ये बताना है कि एक तो ये वाला सिंपल इंटरेस्ट, ओके, और दूसरा ये कि अगर हम रेट को आर प्लस टू परसेंट कर दें, ठीक है, अगर हम रेट को आर प्लस टू परसेंट कर दें, रुको, राशि वही रहेगी, ठीक है, राशि वही रहेगी, अभी भी सेम है, कांस्टेंट है राशि, लेकिन अगर आर को आर प्लस टू परसेंट कर दिया जाए, ओके, तो उस पर एट्टी फोर रुपीस अधिक ब्याज मिलता है, और टाइमिंग भी क्या है, टाइमिंग भी सेम है, ओके, बस जो इंटरेस्ट है ना उसका जो डिफरेंस है, मतलब उनके बीच का जो अंतर है वो कितना है भाई, एट्टी फोर रुपीस का है, ठीक। तो अब आप इसको अरेंज कर दीजिए, तो जब आप इसको अरेंज करेंगे then you will get कि P into R plus two percent जब कर दिया हमने तीन साल के लिए, डिवाइडेड बाय हंड्रेड ये, और P into are into और थ्री डिवाइडेड बाय ये, इन सभी का जो अंतर है वो एट्टी फोर है according to the question. Okay, now अब आप यहाँ से क्या करोगे, three into P, three into P, नीचे भी हंड्रेड नीचे भी हंड्रेड, तो थ्री पी बाई हंड्रेड को आप बाहर निकाल लो, कॉमन निकाल लो, थ्री पी बाई हंड्रेड, तो कितना बचा हमारे पास, बचा R plus two minus R, ठीक, इक्वल्स टू एट्टी फोर। Are से आर कट गया तो there will be six P divided by hundred equals to eighty four. बस अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, तो फोर्टीन के टेबल से कट जाएगा, सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन, <clears throat> sorry fourteen six ज़ा, ठीक है, फोर्टीन सिक्स एट्टी फोर, और ये हंड्रेड यहाँ चला जाएगा तो this will be fourteen hundred. तो फोर्टीन हंड्रेड क्या है, 1400 the sum of money which is invested when R plus two percent rate then the difference of their interest is 84। ठीक है, तो ये इसका क्वेश्चन था। तो आपने देखा किस तरीके से क्वेश्चन जब एस आई सी आई के पूछे जाते हैं तो या तो सिंपल क्वेश्चन होंगे, सिंपल नहीं होंगे तो इस तरीके से किसी ना किसी का जो एस आई है उनका डिफरेंस गिवन होगा या they are equal to each other, इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो यहाँ पे प्रीवियस का राइट आंसर क्या था, 1400। ठीक है, चलो अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन is, प्रति वर्ष 16% साधारण ब्याज की दर पर निवेशित राशि 3.5 इयर्स में प्राप्त ब्याज एक दूसरी राशि को 5 वर्षों के लिए प्रति 12.6% साधारण ब्याज पर निवेश करने पर प्राप्त ब्याज के बराबर है। मतलब ये कि यहाँ पर भी हमको, अ, राशि डायरेक्ट दी गई नहीं, सम ऑफ मनी नहीं गिवन है, लेकिन कंडीशन ये दे दी गई है कि एक रेट है सर्टेन और एक सर्टेन टाइम है, तो उस पर बेस्ड जो एसआई है उसी राशि पर अगली रेट और अगले टाइम के एसआई के इक्वल है। तो आपसे बोल रहा है कि निवेशित राशियों का आपको क्या निकालना है, अनुपात निकालना है, यानी कि ratio of the of them, मतलब जो भी प्रिंसिपल है उन राशियों का उसका अनुपात आपको निकालना है। तो रेशियो, कई बार रेशियो वाला कॉन्सेप्ट भी आपको एस आई सी आई में देखने को मिलेगा, तो आप इनको लेकर चलें। चलो सॉल्व करने पे अगर हम आए तो the interest received on a sum of money invested for 3.5 years at 16% simple interest, मतलब ये हो गया आपका पी, ठीक है, ये हो गया आपका 3.5 इयर्स और रेट कितनी हो गई 16%, तो ये हो गया एसआई का फॉर्मूला। और this is equal to, uh, this is equal to same money, यानी कि पी, रेट क्या है भाई, तो रेट आप देखेंगे 12.6%, ठीक है, और टाइम क्या है, टाइम क्या है 5 इयर्स, तो ये हो गया 5 और डिवाइडेड बाय 100, दोनों के एसआई जो है वो क्या है आपस में बराबर है। नाउ अब आप इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए, 100 से 100 कट गया, ये वाले डेसिमल से ये वाला डेसिमल कट जाएगा डायरेक्टली, ठीक है, कैसे कटेगा, तो नीचे 10 आएगा, यहाँ पे भी नीचे 10 आएगा, 10 से 10 कट जाएगा, जैसे 100 से 100 कटा। ओके, अब इसके बाद अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, ठीक है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, और नहीं 4 से नहीं जाएगा, टू से चला जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन और ये कितना हो गया, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, ठीक है। तो अब एक राशि को आप पी वन मान लो, एक राशि को आप पी टू मान लो। तो अब आप देखिएगा आपका आंसर आपको दिख रहा होगा, ठीक। पी वन यहाँ पे है, पी टू को यहाँ पे ले आओ, तो ये कितना हो जाएगा, नाइन वहाँ पे है, एट को यहाँ भेज दो, तो नाइन बाय एट जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, उन राशियों का अनुपात हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को करना है। क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं होते हैं, बस लैंग्वेज थोड़ी सी अगर आप अंडरस्टैंड कर गए तो आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। ऑल राइट, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नाइन इस टू एट, ठीक है। अब यहाँ पे आपको उल्टा नहीं करना है, बहुत सारे बच्चे रेशियो में जाके उल्टा कर देते हैं, इससे पहले कई बार मैं गलती बता चुकी हूँ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक हज़ार रुपये की धनराशि एक निश्चित साधारण ब्याज की दर पर दो साल में बढ़कर एक हज़ार एक सौ चालीस रुपये हो जाती है। देखो, कभी भी कोई भी अमाउंट ऑफ मनी, कोई भी सम ऑफ मनी अगर किसी सर्टेन टाइम पीरियड पे या किसी सर्टेन रेट ऑफ इंटरेस्ट पे कुछ था और कुछ हो गया, तो कुछ जो हो गया दैट्स कॉल्ड द अमाउंट और मिश्रधन, ठीक है। मिलने वाली जो राशि है, लौटाई जाने वाली राशि अगर ज़्यादा हो तो वो मिश्रधन को इंडिकेट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो जो P है वो थाउजेंड है, तो जो A होगा ना वो कितना हो जाएगा, एक हज़ार एक सौ चालीस। और यदि ब्याज की दर में चार परसेंट की वृद्धि की जाती है तो मूल राशि बढ़कर कितनी हो जाएगी, आपको ये बताना है। मतलब पहले कोई सर्टेन रेट रही होगी तो उस बेसिस पर दो साल में एक हज़ार रुपये एक हज़ार चालीस हो गए, एक सौ चालीस हो गए। फिर वो जो रेट निकल के आएगी उस पर अगर हम चार परसेंट और बढ़ा दें तो आपको ये बताना है तो फिर वो राशि जो ओरिजिनल अमाउंट है वो कितनी हो जाएगी। तो कैसे करोगे आप इस क्वेश्चन को, देखिए एक हज़ार रुपये की राशि है, ओके, और दो साल में बढ़कर कितनी हो गई भाई, एक हज़ार एक सौ चालीस हो गई। तो ये हो गई दो साल में एक हज़ार एक सौ चालीस, मतलब ये ये हो गया आपका P और ये हो गया आपका A मिश्रधन, ठीक है। तो अब इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा ना, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा दैट्स कॉल्ड इंटरेस्ट, और वो कितना है तो आप देखेंगे एक हज़ार एक सौ चालीस में से एक हज़ार आप घटा देंगे, then you will get one forty, ठीक। तो ये हो गया इंटरेस्ट। अब इन सभी के बेसिस पे आप आर निकाल लो। क्यों आर निकाल रहे हैं, क्योंकि अगली कंडीशन में आर को चार परसेंट इंक्रीज करना है, तो उसके लिए हमें आर पता होनी चाहिए और हमें आर पता नहीं है, ठीक है। नाउ अब आप आर निकाल लीजिए, तो या तो आप फॉर्मूला लगा के आर इक्वल्स टू करो, या तो आप एक ही फॉर्मूला याद रखो कि S I equals to P R T by hundred होता है। तो one forty into hundred divided by P कितना है एक हज़ार इंटू टाइम कितना है दो साल, और ये बराबर हो गया आर के, ठीक। एक दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट गए, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, तो टू वन ज़ा टू, टू सेवन ज़ा टू सेवन ज़ा क्या फोर्टीन। तो आर कितनी आ गई आपकी निकल के सेवन परसेंट। अब क्वेश्चन क्या है आपका कि अगर हम आर को फोर परसेंट बढ़ा दें तो मूल राशि बढ़कर कितनी हो जाएगी। तो अब आप देखिए आर ये है आपकी, इसको फोर परसेंट इंक्रीज कर दो तो आर न्यू वाली आर कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगी seven plus four that is eleven percent. अब जो आप अगली कंडीशन लगाओगे तो वो इस इलेवन परसेंट के साथ लेकर लगाओगे, है ना। तो क्वेश्चन is कि वो राशि बढ़कर कितनी हो जाएगी। तो देखिए इंटरेस्ट तो आपका उतना है ही एक सौ चालीस, ठीक, और ये हो गया नीचे का हंड्रेड, ये हो गया इलेवन, और, और, और क्या प्रिंसिपल अमाउंट will be, तो मूल राशि बढ़कर कितनी हो जाएगी, आपको पी निकालना है। तो ये कितना आ गया, टाइम हमारा दो साल है, ठीक। तो अब आप इसको कैलकुलेट कर लीजिए। वेट, हम यहाँ पर वन फोर्टी नहीं लेंगे क्योंकि जो वन फोर्टी है वो तो भाई हमारा प्रीवियस, अ, पी और ए के बेसिस पे इंटरेस्ट है, बट यहाँ पर हमारा क्या है, हमारा पी तो कांस्टेंट है भाई, पी तो चेंज नहीं होगा, क्योंकि आप खुद सोचो कि कोई भी राशि जो है, कोई भी राशि जो है, आ, आपने किसी को दिया, ठीक, तो आपके तरफ से वो राशि चली गई तो वो थोड़ी चेंज होगी। अब फलाना व्यक्ति किसी और को कुछ और अमाउंट बोल के बता रहा है तो उसकी बात अलग है कि वो झूठ बोल रहा है और सुनने वाला उसको सच समझ रहा है, लेकिन ओरिजिनली जो अमाउंट या जो प्रिंसिपल आपने किसी को उधार दिया है वो थोड़ी ना चेंज होगा, या किस जिसने उधार लिया वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो कांस्टेंट है ये पी हमारा, और टी जो है वो भी हमारा टाइमिंग फिक्स है। बस रेट को उसने बोला कि अब अगर हम फोर परसेंट बढ़ा दें तो ये एक हज़ार कितना बढ़ जाएगा, है ना। तो आई आप यहाँ से निकाल लीजिए सिंपल, एक हज़ार इंटू कितना हो जाएगा ये eleven into two divided by hundred. तो आप ये पाएंगे कि आपका आई निकल के आ गया कितना, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू और एक ज़ीरो मतलब दो सौ बीस। तो ये जो दो सौ बीस है ये क्या है, आई है। अब क्वेश्चन ने आपसे क्या पूछा, क्वेश्चन ने पूछा है कि जो आपकी पी है वो अगर आर को फोर परसेंट आप बढ़ा दो तो पी ए कितना हो जाएगा, आपको ये बताना है। तो भाई ये पहले एक हज़ार थी, ठीक, अब इंटरेस्ट जब हमने चार परसेंट बढ़ा दिया तो हमने रेट लेके चले ग्यारह परसेंट, है ना, तो ब्याज कितना आ गया दो सौ बीस, मतलब एक हज़ार दो सौ बीस जो होगा वो वो अमाउंट हो जाएगा अगर हम रेट को बढ़ाएंगे तो, मतलब जो एक हज़ार दो सौ बीस होगा वही आपका राइट आंसर होगा। तो आपको यहाँ पे थोड़ी चीज़ें अंडरस्टैंड करके चलनी है कि जब हम रेट को बढ़ा रहे हैं तो चेंजेस किस पे हो रहे हैं। ये वाला वन फोर्टी इस कंडीशन के लिए है, इस कंडीशन के लिए नहीं है, इसका एक अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट ने इंटरेस्ट अलग निकलेगा, ठीक है। चलो अगला देखो, तो यहाँ पे राइट आंसर will be बारह सौ बीस। Now next question क्या है क्वेश्चन, कितने प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर कोई धनराशि दस साल में दोगुनी हो जाएगी। इस टाइप के क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं और बहुत सारे बच्चे अटक भी जाते हैं, इसलिए मैंने इसको रखा हुआ है यहाँ पे। देखो तो कितने प्रतिशत साधारण ब्याज की दर पर कोई धनराशि दस साल में दोगुनी हो जाएगी, हमें नहीं पता वो धनराशि कितनी है, ठीक। तो हमने मान लिया वो धनराशि सौ है, तो ये जो है दस साल में, मतलब ये हो गया टेन ईयर्स, कितनी हो रही है, दो गुनी, यानी कि दो सौ हो रही है। तो आपसे पूछ रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा यहाँ पर, तो सिंपल इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा ना वो क्या होगा, वो होगा आपका इंटरेस्ट, और वो कितना है, सौ दो सौ के बीच का अंतर कितना है, सौ है, मतलब इंटरेस्ट आपका हंड्रेड है, ठीक। और यहाँ पर आपका इसको ऐसे लगाओगे आई के फॉर्मूले में तो P R T by hundred, ये मैं समझाने के लिए लिख रही हूँ, नहीं तो बहुत सारे हंड्रेड देख के आप कंफ्यूज हो जाओ। आई आया है हमारा हंड्रेड, ये नीचे वाला हंड्रेड ऊपर चला गया, उसके बाद पी तो खुद हंड्रेड सपोज किया था, आर हमें निकालना है और टी हमारा दस साल है, ठीक। तो ये कितना हो गया, सौ से सौ कट गया, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ गया आपका दस परसेंट। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में समटाइम्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर दो तरीके से क्वेश्चन पूछता है, एक बार टी गिवन है जैसे यहाँ पे, तो ऐसा होगा कि आर नहीं दिया होगा, या तो आर दिया होगा तो टी नहीं दिया होगा। तो करने का तरीका आपको इसी तरीके से करना है, then आप सही आंसर पे पहुंच जाओगे। तो दस परसेंट यहाँ पर राइट आंसर हो जाना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Next question is at what rate will a sum of money double itself in twelve years. वही बात है, इसको आप लोग सॉल्व करोगे, ठीक। ये आप लोगों के लिए, ये मैंने एक टाइप आपको समझा दिया, दूसरा टाइप आप खुद सॉल्व करेंगे और कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे कि क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या होगा, कि किस दर पर कोई धनराशि बारह साल में स्वयं की दो गुनी हो जाएगी, in twelve years double itself, किस रेट पर, ठीक। ये आप लोग करना। क्वेश्चन ये है कि यदि एक राशि सात वर्षों में चार गुनी हो जाती है तो कितने समय में यह राशि साधारण ब्याज की समान दर पर सोलह गुनी हो जाएगी, ठीक है। तो कैसे करोगे आप इस क्वेश्चन को? तो इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको करना क्या है, एक फॉर्मूला यूज होता है, that is T two upon T one equals to N two minus one upon N one minus one. इस फॉर्मूले के बेसिस पे जब एक से दो टाइम्स आपको गिवन हो कि इतने साल में इतना, इतने साल में तो कितना, तो आप इस फॉर्मूले के साथ जा सकते हैं। कैसे करेंगे आप इस क्वेश्चन को? तो सिंपल, टी वन यहाँ पर क्या है आपका, तो आप ये पाएंगे कि टी वन है आपका कितना, सेवन ईयर्स, टी टू कितना है आपको निकालना है, एन वन आपको कितना है जो फर्स्ट टाइम आपको गिवन है that is four, और एन टू कितना है आपका सिक्सटीन, ठीक। ये चीज़ें आपको क्वेश्चन में गिवन है। बस अगर आपको ये फॉर्मूला याद रहेगा तो आप इस क्वेश्चन को विद इन फ्यू सेकेंड्स कर पाएंगे। देखिए टी टू निकालना है तो इसको वैसे ही रखोगे, टी वन की जगह पे आप सेवन पुट करोगे, then N N to मतलब सिक्सटीन माइनस वन और एन वन यानी कि फोर माइनस वन, ठीक। बस अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, T two upon seven equals to fifteen upon three, ठीक। तो थ्री वन ज़ा थ्री फाइव ज़ा, तो ये सेवन चला जाएगा यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन होने के लिए, तो टी टू क्या आ जाएगा थर्टी फाइव। देखिए ज़रा, हाँ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर आकर सही हो जाना है, ठीक है। तो टी टू आपका thirty five years right answer हो जाना है। तो आप इस क्वेश्चन को देखिए, इसके टाइप को समझिए, डिजिट्स चेंज होंगे, फॉर्मेट रिमेन सेम। चलो अगला देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन is, क्या है क्वेश्चन? कोई अक्षय नाम का लड़का है भाई, वो दो सालों के लिए सिक्स परसेंट साधारण ब्याज की दर पर तीन हज़ार रुपये उधार लेता है, ठीक है। जो अक्षय है borrows three thousand at six percent simple interest per annum for two years and Lends the same amount to his friend at 9% simple interest per annum for two years. ठीक है, तो आपसे पूछ रहा है कि how much profit will Akshay make in one year. तो एक साल में उसको कितना प्रॉफिट हुआ आपको ये बताना है। कैसे करेंगे आप? तो देखिए इस क्वेश्चन को करने के लिए सिंपली आ, दो दो कंडीशन आपको दी गई है। पी आपका सेम है, है ना, तो थ्री थाउजेंड है, थ्री थाउजेंड प्रिंसिपल है, सिक्स परसेंट का रेट है एंड दो साल का ब्याज है। तो इस बेसिस पे आपका एक ऐसा ही निकल जाएगा। तो ये कितना हो गया भाई, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और ये हो गया एक ज़ीरो तीन सौ साठ। ठीक, फिर इसके बाद अगली कंडीशन बोली गई कि सेम अमाउंट पर, है ना, समान राशि पर दो साल के लिए, मतलब राशि वही है तो राशि की जगह तीन हज़ार ही लिखोगे, ठीक है, और दो साल के लिए नाइन परसेंट की रेट पर डिवाइडेड बाय हंड्रेड, दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कट गया, बस इसको आप सिंप्लीफाई कर लो। What will you get, ये हो जाएगा नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, टू ज़ा फिफ्टी फोर और एक ज़ीरो यानी कि फाइव फोर्टी। ठीक, तो ये दोनों अलग अलग कंडीशन के इंटरेस्ट हो गए। अब अकॉर्डिंग टू the question कि उसको एक साल में कितना लाभ हुआ, तो प्रॉफिट हुआ ये या लॉस हुआ ये कैसे पता चलेगा? उनके इंटरेस्ट को देख के कि उनको इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, राशि कितनी थी और कितना उनको प्रॉफिट हो रहा है, है ना। तो अगर आप इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे, ठीक है, ये भी इंटरेस्ट है और ये भी इंटरेस्ट है, बट ये दो साल का छः परसेंट की दर पे इंटरेस्ट है, ये दो साल का नौ परसेंट की दर पे इंटरेस्ट है। तो डिफरेंस टू इयर्स का इनके बीच का कितना हो गया, तो आप ये पाएंगे कि फाइव फोर्टी में से आप थ्री सिक्सटी हटा देंगे तो ये हो गया कितना हो गया वन एट्टी। तो वन एट्टी क्या हो गया इनका दो साल का ब्याज। अब आपको ऑप्शन में जानबूझकर वन एट्टी भी दिया गया है ताकि बच्चे जल्दी जल्दी में गलती करें और वन एट्टी लगाकर आ जाएं, क्योंकि दोनों के बीच का जो प्रॉफिट हुआ है वो उनके अंतर को दिखाएगा। तो अंतर तो एक सौ अस्सी आ रहा है, लेकिन एक सौ अस्सी आंसर नहीं है। Let me tell you, आपसे पूछा है क्वेश्चन में वन ईयर का बताना है आपको कितना होगा, तो ये तो दो साल का ब्याज है ना, तो आप क्या करोगे, एक साल का ब्याज निकालने के लिए आप इसमें दो से भाग दे दोगे, क्योंकि ये दो साल का है। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका नाइन्टी, मतलब उसको नाइन्टी रुपीज़ का क्या हुआ, लाभ हुआ। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, और बी आपका नहीं होगा। क्यों नहीं होगा ये I have already explained it. Okay, now next question is, I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से हम इन क्वेश्चंस को डील कर रहे हैं, ऐसे ही आपको लेकर चलना है। चलिए अगला देखिए, in how much time will a sum of money invested at ten percent simple interest per annum become forty percent more than itself. मतलब क्वेश्चन ये कह रहा है कि कितने समय में साधारण ब्याज की दस परसेंट की दर पर निवेशित कोई धनराशि स्वयं से चालीस परसेंट अधिक हो जाएगी। मतलब ये कि पहले तो आपको पता हो कि भाई एक्चुअली में वो सम ऑफ मनी है क्या, एंड we don't know कि वो सम ऑफ मनी क्या है। जब आपको कोई चीज़ नहीं पता है मैथ्स में तो आप उसको क्या करोगे, मान लोगे, ठीक है। तो आपने मान लिया कि वो सम ऑफ मनी हंड्रेड है, ठीक, और फिर वो क्या हो रहा है, दस परसेंट की रेट पर, दस परसेंट की रेट पर वो खुद की फोर्टी परसेंट ज़्यादा हो जा रही है। मतलब हंड्रेड का फोर्टी परसेंट ज़्यादा होना मतलब हंड्रेड में फोर्टी जोड़ के बात करना, तो that is one forty. मतलब वो हो कितनी रही है, वो थी हंड्रेड और हो गई कितनी फोर्टी परसेंट ज़्यादा होने की वजह से, तो वो हो गई वन फोर्टी। तो जो चीज़ हो गई वो बन गई मिश्र धन, और जो चीज़ थी वो थी आपकी कांस्टेंट प्रिंसिपल, ठीक है। अब क्वेश्चन ने आपसे कहा कि कितने समय में वो चीज़ फोर्टी परसेंट एक्स्ट्रा हो जाएगी, तो इनके बीच का आप डिफरेंस निकाल लीजिए। इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है, तो वो है भाई फोर्टी का, है ना। तो आपसे आपको रेट गिवन है दस परसेंट, आपको प्रिंसिपल गिवन है, रेट गिवन है, टाइम इंटरेस्ट गिवन है, टाइम आपको निकालना है। कैसे निकालोगे, पीआरटी वाला फॉर्मूला लगा दो, जो चीज़ें गिवन है जो नहीं गिवन वो आ जाएगी। तो आई आपका हो गया forty into hundred divided by P आपका हंड्रेड और आर आपका टेन, ठीक है। तो this will be four, हाँ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाना है। फोर इयर्स जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन का टाइप को आप पहचानिए और फिर आप ट्राई कीजिए कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है, डिजिट्स चेंज होंगी, बाकी की चीज़ें आपकी सेम रहेंगी, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा कि हम कैसे क्वेश्चन कर रहे हैं। देखिए ये आपके बेस हैं, अगर ये आपके क्लियर नहीं होंगे तो आपको आगे चल के बहुत दिक्कत होने वाली है। ओके, तो इसको आपको थोड़ा अच्छे से लेकर चलना है। नाउ एक और क्वेश्चन है जिस पर टाइम आपको मंथ के फॉर्म में दिया गया है, डायरेक्टली ईयर नहीं गिवन है। तो जब भी आपको टाइमिंग मंथ के फॉर्म में हो तो उसको ईयर बनाने के लिए आपको जस्ट उसको ट्वेल्व से डिवाइड करना है। ये चीज़ आपको ध्यान देके चलनी है। तो पहली चीज़, ये गलती मत करना कि आपने तीन महीने लेके चले गए और सॉल्व कर दिया, ये आपको नहीं करना है, ठीक है। तो अट्ठारह सौ, सॉरी, आठ सौ पचहत्तर रुपये पर इक्कीस रुपये ब्याज मिलता है, तो साधारण ब्याज की प्रति वर्ष कितनी दर थी आपको ये बताना है। तो कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? तो सिंपली एट फिफ्टी रुपीज़ है, है ना, एट फिफ्टी रुपीज़ है, तो ये क्या है आपका पी, ठीक, ये है आपका पी। तो P is eight seventy rupees, not eight fifty. And time आपको गिवन है थ्री मंथ, थ्री मंथ है तो आप इसको ईयर में कन्वर्ट कर लीजिए, तो this will be three by twelve यानी कि वन बाय फोर। आप कैलकुलेशन में वन बाय फोर लेके आप चलोगे। Now interest है इक्कीस रुपये, तो आई है twenty one rupees and rate आपको पता है क्या? रेट आपको पता है क्या? रेट ही तो फाइंड आउट करनी है, रेट हमें निकालनी है, ठीक। तो कैसे करेंगे आप? अगर आपने टाइमिंग पे ध्यान नहीं दिया तो आपके बने बनाए क्वेश्चन भी गलत हो जाने हैं। चलो देखिएगा, तो this will be I equals to P R T by hundred, ठीक है। तो आई कितना है आपका? आई है आपका इक्कीस रुपये, हंड्रेड फॉर्मूले का, पी आपका eight seventy five rupees into R आपको निकालनी है और टी है आपका one upon four equals to ये हो गया कितना आर। अब कई सारे बच्चे यहाँ पे आके ना गड़बड़ कर देंगे, तो उनके लिए मैं एक स्टेप इसको डायरेक्ट नहीं लिख रही, ठीक, एक स्टेप बना दे रही हूँ, नहीं तो उनको दिक्कत होगी इसको सॉल्व करने में। Eight seventy five into R आपको निकालना है, this will be one by four यानी कि हंड्रेड इंटू फोर आप इसको लिख सकते हो। ये जो वन बाई फोर टाइम है ना वो इस तरीके से हंड्रेड के साथ आ जाएगा। ओके, now अब आप इसको कैलकुलेट कर लो, तो ये किससे कट जाएगा? फाइव के टेबल से कट जाएगा, ठीक है। फाइव टू ज़ा ट्वेंटी, फाइव ज़ीरो ज़ा फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव और बचा दो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। ओके, और कट जाएगा फाइव से, तो फाइव टू ज़ा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, बचा दो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। और कुछ कट रहा है क्या? हाँ, ये ट्वेंटी वन और थर्टी फाइव कट जाएंगे आपस में, तो सेवन थ्री ज़ा और सेवन फाइव ज़ा, ठीक है। तो ये कितना हो गया, ये कितना हो गया, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन इंटू और ये इधर थ्री, तो this will be This will be what, three into four into four, और ये यहाँ पे आ जाएगा divided by five equals to R percent. इसको सॉल्व कर लो तो कितना हो जाएगा, फोर्टी एट डिवाइडेड बाय फाइव, तो this will be, this will be five nine ज़ा फोर्टी फाइव, बचा कितना तीन, तो पॉइंट फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट जो होगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो कई बार जब डेसिमल में हमारी कैलकुलेशन फंस जाती है तो हमें उसको थोड़ा केयरफुली करना चाहिए, क्योंकि सारे ऑप्शंस आपके अगर डेसिमल में हैं तो आपको एंड तक सॉल्व करना पड़ेगा। अदरवाइज आपने जैसे फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव किया था तो सिर्फ नाइन यहाँ पर देख के पॉइंट का आगे नहीं भी सॉल्व करते तो भी आप ऑप्शन को टिक कर सकते थे, अगर नन ऑफ द अबव का ऑप्शन नहीं गिवन है तो। बट अगर यहाँ पर चार, चार ऑप्शन है, तीन न्यूमेरिक है, चौथा नन ऑफ द अबव का है या फिर पांचवा नन ऑफ द अबव का ऑप्शन है, तो फिर आपको अप्रोक्सीमेशन मेथड नहीं लगानी है, आपको वहाँ पे आखिरी तक सॉल्व करना है, ठीक है। क्योंकि लास्ट मोमेंट पे जाके कई बार क्वेश्चन के आंसर नहीं आ रहे हैं, सही अप्रोच है, तो उसका मतलब है कि none of the above answer होगा, ठीक। तो वो बहुत खतरनाक ऑप्शन है, अगर वो आ गया आपके मैथ्स रीजनिंग में तो आपको उसको थोड़ा सा ध्यान से करना है, ठीक है। वहाँ पे आप अप्रोक्सीमेट वैल्यू नहीं ले सकते। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, यदि एक राशि निश्चित दर पर चार साल में दोगुनी हो जाती है, ठीक है, तो यह राशि साधारण ब्याज की समान दर पर कितने साल में सोलह गुनी हो जाएगी? तो अभी इस टाइप का क्वेश्चन थोड़ी देर पहले भी मैंने बताया था कि वो राशि हमें नहीं पता, लेकिन वो चार साल में दोगुनी हो रही है, ओके, और साधारण ब्याज की दर पर कितने साल में सोलह गुनी हो जाएंगी, मतलब वही T two upon T one equals to N two minus one upon N one minus one, ठीक है। इसमें क्या करना है आपको, टी टू आपको निकालना है कितने समय में, टी वन आपको गिवन है चार, एन टू आपको पता है कितना सोलह माइनस वन, और एन वन आपका कितना है टू माइनस वन। बस अब आप इसको सॉल्व कर दो तो ये कितना हो जाएगा, टू माइनस वन वन बचेगा, और यहाँ पे T two equals to fifteen four ज़ा सिक्सटी, यानी कि साठ साल आपका क्या आ जाएगा आंसर, कि वो जो पर्टिकुलर सम ऑफ मनी है वो सिक्सटी ईयर्स में क्या हो जाएगा, सोलह गुना हो जाएगा, ठीक है। तो सिक्सटी ईयर्स आपका आंसर है। तो कुछ क्वेश्चन जो डायरेक्ट फॉर्मूला डिपेंडेंट है ना, आपको इनको स्किप नहीं करना है।
इवन आपका सिंपल इंटरेस्ट अगर वीक भी है, ठीक है, तो उसमें से कम से कम ऐसे वाले चीज़ें आप अच्छे से करके चले जाओ, क्योंकि कोई ठिकाना थोड़ी है कि हमेशा ये नहीं होगा कि टफ ही क्वेश्चन आए, जो आपसे नहीं बनता वही आए। हो सकता है आपसे फॉर्मूला बेस्ड ये वाला क्वेश्चन बनता हो सिंपल इंटरेस्ट वाले चैप्टर में, और लेकिन फिर भी सिंपल इंटरेस्ट आपको वीक लगता है, तो आप सोचो कि ये वीक है, इसको मैं बिल्कुल ना पढ़ूँ, तो ये नहीं करना है। हर सेगमेंट में से कुछ ना कुछ जितना आपको बन रहा है एटलीस्ट उतना आप कर लो। ज़ीरो छोड़ने से अच्छा है एक क्वेश्चन भी अगर आपको बनता है ना तो आप उसको करके जाओ, क्योंकि किस्मत किसी ने नहीं देखा। हो सकता है कि जो चीज़ आपसे अच्छे से बनती है वहाँ से ऐसा क्वेश्चन आ जाए जो आपसे ना बने, लेकिन जो टॉपिक आपसे नहीं बनता है वहाँ पे ऐसा क्वेश्चन आ जाए जो आपसे बन जाए, तो वहाँ के मार्क्स ये कवर कर देगा। इसीलिए आपको थोड़ा-थोड़ा हर चीज़ पढ़ के जानी है, ठीक है। इस बात को आप ध्यान रखिए, मैंने बहुत अच्छी बात बोली है आप सभी के लिए। चलो अब ये क्वेश्चन है UPPCS साल 2021 में पूछा गया था, जो कि डायरेक्टली एसआई पर बेस्ड नहीं है, सीआई लेकर आया है, और मैक्सिमम 90% क्वेश्चन ऐसे ही होंगे जो एसआई और सीआई को मिलाकर पूछे जाएंगे, मिक्स क्वेश्चन आएंगे आपको, बट इसके मिक्स करने के लिए आपको एसआई अलग से आना चाहिए। इसलिए मैंने एसआई को अलग के अलग वीडियो में आपको समझाया, फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं सीआई लाऊंगी जिसमें एसआई के क्वेश्चन मिला के हम करेंगे, ठीक है। अब ये क्वेश्चन को सिंपल आपको, अब आप देख लीजिए the level of question जो कि प्रीवियसली पूछा गया, 2023 रिसेंटली नहीं पूछा था, लेकिन within five years I think कोई दो साल है जिसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं और दोनों ही बार वो एस आई सी आई मिलाकर पूछे गए हैं, ठीक है। तो और ऐसा कोई खतरनाक क्वेश्चन नहीं है, आप देख पा रहे होंगे, सिंपल क्वेश्चन है, तो इसके लिए आपको डरना है नहीं। पहली चीज़, मतलब आपको इतना तो समझ में आ गया कि हमारी तैयारी सही चल रही है, ठीक है। अब आप देखिए इसको करना क्या है, क्वेश्चन क्या है कि किस वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से बारह सौ रुपये की राशि दो साल में तेरह सौ अड़तालीस पॉइंट थर्टी टू हो जाएगी। इसी टाइप की अभी मैं करा रही थी, ठीक है। तो अब कोई भी चीज़ हो जाएगी या हो गई, मतलब जो अमाउंट टू बी पे होता है, है ना, वो क्या होगा आपका इन, आ, मिश्र धन होगा, यानी कि कंपाउंडेड अमाउंट होगा, ठीक है। अगर हम सी आई की बात करेंगे तो, तो यहाँ पर सिंपली ये जो क्वेश्चन है ये सॉल्व हो जाएगा आपका इस फॉर्मूले से, P equal A equals to P one plus R upon hundred to the power T. इस फॉर्मूले में आप रखोगे तो आराम से आपका आंसर आ जाएगा।
आपको निकालना क्या है, तो आपको निकालना है रेट, ठीक है। तो अब आपको कुछ नहीं करना, इस फॉर्मूले को अप्लाई करना है, इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके देखेंगे कि क्या आपसे बन रहा है या नहीं। अगर ये नहीं बनेगा तो कल की क्लास तो सीआई की होगी ही, मैं उसमें इसको पिक कर लूँगी, बट ये बताने का काम आपका है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो ये चीज़ आप सॉल्व करेंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे, ठीक है। चलो अब आज की इस क्लास को हम यहीं पे एंड करते हैं और कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ और नेक्स्ट टॉपिक के साथ, ठीक है, that is compound interest. I hope आपको क्लास पसंद आई हो, तो डेफिनेटली आप इस तरीके से अपनी पढ़ाई की तैयारी कर सकते हैं, जो भी आप एग्जाम टारगेट कर रहे हैं, चाहे यूपी हो चाहे अदर स्टेट पीसीएस हो, सभी के लिए वीडियो कॉमन है, ठीक है। बट यूपी स्टेट के एग्जाम को टारगेट करके हम सीरीज चला रहे हैं, दैट्स वाई हमने यहाँ पे मेंशन किया है, ठीक है। चलिए अब हम आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं, कल मिलते हैं, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा। Okay, bye bye.